गंगा में नहाने गया था, तभी नाना पाटेकर दिखे फोटो के लिए गया तो थप्पड़ खाने वाले लड़के ने सुनाई कहानी। बॉलीवुड एक्टर नाना पाटेकर के थप्पड़ कांड की चर्चा तेज है और अब इस मामले में थप्पड़ खाने वाले लड़के का पक्ष भी सामने आ गया है। दरअसल, वाराणसी में फ़िल्म जर्नी की शूटिंग के दौरान उनके साथ एक तस्वीर लेने आए लड़के को उन्होंने थप्पड़ मार दिया था। ये वाकया कैमरे में कैद हो गया और फिर सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इसके बाद लोगों ने नाना के खिलाफ कार्रवाई की बात भी की। हालाँकि नाना पाटेकर ने अपना पक्ष रखा और अपनी बात को ट्विटर के माध्यम से अपने चाहने वालों तक पहुँचाया था। उन्होंने माफ़ी मांगते हुए कहा था कि उन्हें नहीं पता था कि फ़ोटो लेने वाला लड़का बाहरी था। वो फ़िल्म का सीन समझ बैठे थे और थप्पड़ मार दिया था। इस पूरे मामले में अब उस लड़के का बयान भी आ गया है जिसने उनसे थप्पड़ खाई थी। थप्पड़ खाने वाला लड़का वाराणसी के घाट पर स्नान के लिए पहुँचा था, तभी उसे उसका हीरो नज़र आ गया। फिर क्या था, वो पहुँच गया अपने हीरो के करीब। उसने अपने हीरो के साथ तस्वीर लेने की कोशिश की, लेकिन नाना पाटेकर ने उसे थप्पड़ मारकर भगा दिया। वो नाना पाटेकर का बहुत बड़ा फ़ैन है। उसने बताया, मेरा नाम राज सुनकर, मैं बनारस के तुलसीपुर में रहता हूँ। नाना पाटेकर ने मुझे ही थप्पड़ मारा था। मैं स्नान करने गया था, लेकिन इस समय मेरी नज़र शूटिंग पर पड़ी। मैंने कुछ देर इंतज़ार किया वहाँ पर और फिर मैं उनके पास जाकर फ़ोटो मांगी, लेकिन उन्होंने फ़ोटो देने से इनकार कर दिया और मुझे मार के भगा दिया गया। लड़के ने कहा, मुझे फ़िल्म में कोई रोल नहीं मिला था। इस घटना की वजह से पूरे मोहल्ले में मेरी बेइज्जती बहुत हुई है। करने के बाद उन्होंने मुझे बुलाया नहीं था। मैं मार खाया और फिर मैं वहाँ से चला गया था। इस मामले को लेकर सोशल मीडिया पर जनता ने नाना पाटेकर की कड़ी आलोचना की है। एक शख्स ने ट्वीट किया, ज़िंदगी भर ये दाग इस बच्चे के दिल पर रहेगा, गलती हमारी ही है जो एक्टरों को इतना सर पर चढ़ा लिया। एक और ने लिखा, क्यों फ़ैन बनते हो इनके बेइज्जती करवाने के लिए? एक और ने लिखा, अबे वो सब शूटिंग का हिस्सा था, फ़िल्म आने के बाद देख, जब तक तो खामोश रहो। एक शख्स ने इस मामले में कहा, गधे जैसे मुँह उठाकर चले जाते हैं कहीं भी, जूते से मारकर भागना चाहिए था। एक और ने लिखा, तुमने ही स्टार बनाया था तो फिर बेइज्जती भी तुम्हारी ही होगी। ऐसे एक बार गोविंदा ने किया था, उसके बाद करियर का the end हो गया था। आप इस पूरे मामले को किस तरह से देखते हैं, कमेंट में अपनी राय ज़रूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर वायरल अपडेट आप तक पहुंचती रहे।